ओम शांति। हम में से कई लोग समझते हैं कि अगर मन को शक्तिशाली बनाना है, शांत बनाना है, तो meditation के लिए टाइम निकालना पड़ेगा। लेकिन फिर कई बार जो एक कॉमन चीज़ सब कहते हैं कि हम करना चाहते हैं, हम meditation सीखना चाहते हैं, करना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं है। जैसे कई लोग कहते हैं कि नहीं, हम अपनी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए एक्सरसाइज करना चाहते हैं, वॉकिंग के लिए, जिम के लिए टाइम निकालना चाहते हैं, पर हमारे पास टाइम नहीं है। और कभी-कभी ऐसा सच भी होता है क्योंकि ज़िम्मेवारी बहुत है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, रोल्स हैं, तो चाह करके भी समय नहीं निकाल पाते। अब जैसे अगर हम खास अपनी हेल्थ के लिए अलग से समय नहीं निकाल पाते, एक्सरसाइज नहीं कर पाते, तो कोई कहेगा अच्छा कोई बात नहीं, अपने दिन में ही एक्टिविटी ज़्यादा बढ़ा दो, आप लिफ्ट यूज़ नहीं करो, स्टेयर्स ले लो, थोड़ा सा अपनी कार ऑफिस से दूर पार्क करो, हर घंटे के बाद एक एक मिनट थोड़ा सा वॉक ले लो। चलो अलग से जिम नहीं जा सकते, लेकिन दिन भर में थोड़ा थोड़ा भी एक्टिविटी करेंगे तो बॉडी फिट रहेंगी। ऐसे ही अगर हम बहुत अलग से टाइम meditation के लिए नहीं निकाल सकते, तो कम से कम हर घंटे एक मिनट अपने लिए निकालें। ये एक मिनट भी बहुत बहुत powerful है। ये एक मिनट है अपने मन की चार्जिंग के लिए। इसको कहेंगे traffic control of the mind. आप कई बार देखो अगर सड़क पर बहुत traffic हो जाए, traffic पुलिस वैसे तो सारा traffic डायरेक्ट कर ही रही है, लेकिन अगर बहुत traffic हो जाता है तो फिर एक बार ही सारा स्टॉप कर देती है। सारा स्टॉप करने के बाद फिर डायरेक्ट करना शुरू करती है। ऐसे कभी-कभी मन के अंदर thoughts का traffic हो जाता है, नेगेटिव, वेस्ट, बहुत thoughts चलते हैं, पता नहीं चलता है। अगर हम हर घंटे में ये एक मिनट निकालते हैं तो इस एक मिनट में क्या करना क्या है? सिर्फ एक मिनट में सब कुछ छोड़ करके साइलेंस में बैठना नहीं है, लेकिन एक मिनट साइलेंस में बैठकर अंतर्मुखी होकर चेक करना है कि मेरे मन में किस क्वालिटी के thoughts चल रहे हैं। हमारे लिए सबसे कंफर्टेबल जो स्टेज है वो है शांति। हम सब कहेंगे शांति चाहिए चाहिए, पर ट्रूथ ये है कि हमें शांति चाहिए नहीं, हम हैं ही शांत स्वरूप। I am a peaceful being. हमारे लिए सबसे कंफर्टेबल है कि अगर हम पीसफुल हैं, हैप्पी हैं, लविंग हैं। अगर हम वो नहीं एक्सपीरियंस कर रहे हैं, अगर हम उस चीज़ को महसूस नहीं कर रहे हैं, तो आप थोड़ा सा भी रिफ्लेक्ट करेंगे तो रियलाइज़ करेंगे कि मन में जो thoughts चल रहे हैं उनकी क्वालिटी पॉजिटिव नहीं होगी। या तो वो नेगेटिव होंगे, या वो वेस्ट होंगे, या वो पास्ट के बारे में होंगे, या वो फ्यूचर के बारे में होंगे। तो उस 1 मिनट में केवल रुकना है, रिफ्लेक्ट करना है और अपने थॉट को आइडेंटिफाई करना है। कभी कभी बहुत छोटी सी बात होती है, थोड़ा सा ही किसी ने कुछ कह दिया होता है, बॉस ने कुछ कह दिया, घर में किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने इतना सही कह दिया कि ये खाना अच्छा नहीं बना है, आपने ये काम ठीक से नहीं किया, आप तो कभी भी टाइम पर नहीं आते हो। वो एक लाइन कहते हैं, हमारा मन फिर वो लाइन को अंदर ही अंदर रिपीट करता जाता है, ऐसे क्यों बोला, सबके सामने क्यों बोला, आराम से भी तो कह सकते थे, मैं हर बार कहाँ लेट आता हूँ, एक बार कोई चीज़ होती है उसको इतना बड़ा बना देते हैं। अब ये बैकग्राउंड में म्यूज़िक की तरह चलता रहता है, पता नहीं चलता है। बाहर हम काम करते रहते हैं लेकिन अंदर ये चलता रहता है। और ये जो अंदर चलता रहता है, एक्चुअली ये भी नहीं कहेंगे चलता रहता है, ये हम चलाते हैं कॉन्शियसली। पता इसलिए नहीं चलता क्योंकि अभी इस चीज़ की आदत हो गई है, नहीं तो हम मन के मालिक हैं। हर थॉट जो हमारे मन में आता है वो हमारी क्रिएशन है और हमारे पास चॉइस है। अगर हम उस चॉइस को यूज़ नहीं करते और इन thoughts को ऐसे ही चलने देते हैं तो ये हमें शाम तक बिल्कुल डिप्लीट कर देते हैं। इसलिए एक घंटे में एक मिनट निकाल कर रिफ्लेक्ट करके इनको स्टॉप तो नहीं कर सकते, क्योंकि मन एक फैक्ट्री की तरह है जो सोचता रहता है, उसका काम ही सोचना है। आप स्टॉप नहीं कर सकते पर हम उसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। इसलिए कहते हैं energy can neither be created nor be destroyed but can be transformed. ऊर्जा का हम निर्माण भी नहीं कर सकते, विनाश भी नहीं कर सकते, पर उसको परिवर्तन कर सकते हैं। वहीं पर ही अगर हम रुक करके कहें मैं अपने मन की मालिक हूँ, हर संकल्प मेरी रचना है और मेरे पास चॉइस है। हम मशीन थोड़ी ना है, मशीन के पास चॉइस नहीं होती। जैसे माइक है उसके पास चॉइस नहीं है, जो उसमें बोलो वही सामने वाले तक पहुंचेगा। लेकिन हम तो ह्यूमन बीइंग हैं। मशीन और इंसान में फ़र्क ही तो ये है ना कि हमारे पास चॉइस है। उस समय चूज़ करें कि भले उन्होंने ठीक से बात नहीं करी, पर मुझे ठीक सोचना है। उन्होंने मुझे respect भले ना दी हो, पर मुझे अपने से रिस्पेक्टफुली बात करनी है। अपने को अगर इतना भी याद दिलाएंगे, हो सकता है उनका मूड ठीक नहीं है, हो सकता है वो अपने पुराने गुस्से के संस्कार के परवश हैं, इसलिए उन्होंने ऐसा बोल दिया, लेकिन मुझे उनकी बात को पकड़ना नहीं है। हाँ, चेक करेंगे, मिस्टेक होगी तो चेंज करेंगे, नहीं तो फुल स्टॉप। और ही वो आत्मा अगर दर्द में है तो उसके प्रति रहम की भावना के सामने वाला कितना दर्द में है, क्योंकि दर्द वाला व्यक्ति ही दर्द देता है।
दुखी व्यक्ति ही दुख देता है, खुश व्यक्ति कभी भी दुख नहीं दे सकता है। तो ये जो पावर है कि कोई मुझे डिस्टर्ब नहीं कर सकता, ये है वन मिनट की पावर। हर घंटे जब हम वन मिनट का साइलेंस लेते हैं, हम अपने को याद दिलाते हैं कि हम अपने संकल्पों के, अपने मन के मालिक हैं। अभी हमने ये पावर सबके हाथ में दे रखी है, कोई भी हमें डिस्टर्ब कर देता है। परिस्थिति और दूसरे लोग हमारे कंट्रोल में नहीं है। हम सारा दिन बहुत सारी एनर्जी उनको कंट्रोल करने में लगा देते हैं। इसको ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, इसको ऐसे व्यवहार नहीं करना चाहिए था, इसको ऐसे काम नहीं करना चाहिए था। कितनों को ठीक करेंगे? आप खुद ही सोचो कितने लोग हमारे अनुसार चलेंगे। बहुत एनर्जी वेस्ट हो जाती है। वहीं पर ये अटेंशन अपने पर लेकर आए। एक चीज़ जो हंड्रेड परसेंट हमारे कंट्रोल से चलेगी वो है हमारा मन। उस मन के मालिक बनकर उस एक मिनट में अपने से बात करनी है। बीती सुबिंदी, जो हो गया फुल स्टॉप। जैसे किसी को ठीक करते हैं तो कहते हैं ना, जाने दो ना, हो गई ना यह बात, अभी इसको लेट को करो, इसको पकड़ो नहीं। ऐसे अपने को कहना है, सुबह हुई थी, बीती सुबिंदी, अभी लेट को करो, उसको फुल स्टॉप लगाओ। इसको कहेंगे सेल्फ काउंसलिंग। जब हम ऐसा करते हैं तो फिर हमारी एनर्जी ड्रेन नहीं होती, फिर हमारी डिसीजन पावर, हमारी क्रिएटिविटी, हमारी प्रोडक्टिविटी सब ठीक रहती है। नहीं तो घंटा घंटा बीतता चला जाता है, गलत सोचते सोचते एनर्जी इतनी डिप्लीट हो जाती है कि जब तक हम अपने घर में रात को पहुंचते हैं या शाम होती है तो कई बार कहते हैं आज बहुत थक गए। अब एक्चुअली कोई पूछता है बहुत काम था इसलिए थक गए, तो हम कहेंगे नहीं काम तो बहुत नहीं था, दिन तो बहुत नॉर्मल था। काम हमें नहीं थकाता है, काम तो कई बार हम एसी केबिन में बैठ कर के बहुत आराम से कर रहे होते हैं, पर जो चीज़ हमें थका देती है वो है हमारी सोच। हमारी गलत सोच बोझ क्रिएट करती है, वो बोझ भारीपन क्रिएट करता है और फिर कभी-कभी वो सारा का सारा बोझ, भारीपन, दर्द हमारे अपनों के सामने निकल जाता है। घर पहुंचते हैं जिनसे सबसे ज़्यादा प्यार है, कई बार वो इरिटेशन और गुस्सा उनके ऊपर ही निकल जाता है। तो इस वन मिनट की पावर को समझें। जैसे हम कॉफ़ी ब्रेक लेते हैं, टी ब्रेक लेते हैं, ऐसे बीच-बीच में ये स्पिरिचुअल ब्रेक लेना है। शुरू में हमें अपने को याद दिलाना पड़ेगा, शायद हमें अपने फ़ोन में अलार्म सेट करना पड़े, रिमाइंडर सेट करना पड़े, पर आप थोड़े दिन इसको करके देखें, सिर्फ सेवन डेज़, ट्वेंटी डेज़ इसके साथ एक्सपेरिमेंट करें। इससे जो बेनिफिट मिलेगा वो हमें इसको आगे करने में जैसे मोटिवेट करेगा। लेकिन शुरू में हमें शायद अलार्म सेट करना पड़े। कोई भी चीज़ थोड़े दिन करने के बाद बॉडी यूज टू हो जाती है। जैसे आप देखें, अगर आपको सुबह उठने की आदत नहीं है थोड़े दिन अलार्म सेट करते हैं, थोड़े दिन अलार्म हमें सहयोग देता है उठने के लिए, फिर समय ऐसा आता है कि अलार्म बजने से पहले ही आप उठ जाते हैं। अलार्म नहीं भी लगाया तो बॉडी को जैसे आदत पड़ जाती है उस टाइम पर उठने की, ऐसे ही मन को आदत पड़ जाती है। फिर अपने आप ही एक घंटे में रिमाइंडर की तरह मन कहेगा कि मुझे एक मिनट अपने लिए निकालना है। हम ह्यूमन बीइंग हैं, ह्यूमन डूइंग नहीं है। कई बार सारा दिन मन ये सोचता रहता है क्या करना है, क्या करना है, लेकिन वो एक मिनट इसलिए है कि हम डूइंग से बीइंग स्टेज में आ सकें। Being peaceful, being love, being happy, और उस बीइंग स्टेज में रह करके फिर कर्म में आए, तो फिर हम जो भी करेंगे उसके अंदर peace, happiness, love naturally radiate होगा और सबसे ज़्यादा हम सारा दिन शांति, खुशी और प्यार में बिता सकेंगे। ओम शांति।